C.I.E.T. N.C.E.R.T. द्वारपस्तु थे कक्षा 10 के लिए उर्दू की द्वनी पाठे पुस्तक नवाए उर्दू भाग 2 सबक फानी बदायूनी तार रुफे शायर फानी बदायूनी पैदाईश 1889, वफात 1941 शौकत अली खान नाम पहले शौकत और बाद में फानी तखल्स इख्तियार किया। उत्तर प्रदेश के जिला बदाईउं में पैदा हुए। उनके वालिद पुलीस के महकमे में इंस्पेक्टर थे। फानी ने 1897 में एंट्रिंस का इम्तिहान पास किया। 1901 में बरेली कॉलिज बरेली से बी ए पास करने के बाद मुलाजमत इख्तियार की। कुछ अर्से तक मुदर्स रहे, बाद में मुलाजमत तर्क कर दी। और 1908 में MAO कॉलिज अलीगर मौजूदा मुसलिम यूनिवरस्टी से L.L.B. की डिगरी हासिल की। इसके बाद लखनओ, आगरा, इटावा, बरेली और बदाईयों में वकालत की। लेकिन फानी को वकालत से दिल्चस्पी न थी। इसलिए इस पेशे में उन्हें काम्याबी नसीब न हुई। 1932 में महराजा किशन प्रशाद की दावत पर हैदराबाद पहुँचे। महराजा के दर्बार से वाबस्ता रहने के साथ साथ वो हैदराबाद के एक सरकारी स्कूल में हैड मास्टर हो गए। फानी के आखरी ऐयाम तंगदस्ती और परिशानी में गुजरे। उनका इंतकाल हैदराबाद में हुआ। फानी का ये मकता उनकी जिन्दगी पर सादिक आता है। फानी ने पहली गजल 1890 में यानी 11 साल की उम्र में कही। उनके वालिद शायरी के खिलाफ थे इसलिए फानी छुपकर शेर कहते थे। ज्यादतर कलाम तल्फ हो गया जो कुछ बचा वो बाकियात फानी 1926 के नाम से शाया हुआ। बाद में दीगर और मजमुए इर्फानियात फानी उन्नी सो उन्तालिस और वजदानियात फानी उन्नी सो चालिस के नाम से मन्जर आम पर आए। फानी का शुमार अर्दू के मुम्ताज घजल गो शायर में होता है। शायरी में दर्दो गम के मजमीन की कस्रत के बाइस फानी को यासियात का इमाम कहा गया है। अब पेश है फानी बदायूनी की एक घजल। दुनिया मेरी बला जाने महंगी है या सस्ती है मौत मिले तो मुफ्त न लूँ हस्ती की क्या हस्ती है। आबादी भी देखी है वीराने भी देखे हैं जो उजड़े और फिर न बसे दिल वो निराली बस्ती है। जान सिशे बिक जाती है एक नजर के बदले में आगे मर्जी गाहक की इंदामों तो सस्ती है। जगसूना है तेरे बगएर आखों का क्या हाल हुआ जब भी दुनिया बस्ती थी अब भी दुनिया बस्ती है। आसू थे सो खुशक हुए जी है के उमड़ा आता है दिल पे घटासी चाई है खुलती है ना बरस्ती है। दिल का उजड़ना सहल सही बसना सहल नहीं जालिम बस्ती बसना खेल नहीं बस्ते बस्ते बस्ती है। फानी जिसमें आशू क्या दिल के लहू का काल न था हाए वो आख अब पानी की दो बूंदों को तरस्ती है फानी बदायों नी मश्क लब्सों मानी हस्ती वुजूद जिन्दगी काल कहत कमी सहल आसान गौर करने की बात नमबर एक हस्तु यास फानी की शायरी की बुनियादी खुसूसियात है नमबर दो इस घजल में फानी ने बाज जगा ऐसे अलफाज इस्तेमाल किये हैं जो एक दूसरे की जिद हैं जैसे महंगी सस्ती मौत हस्ती वगएरा इन मुतजाद अलफाज के इस्तेमाल से शेर की मानवियत में इजाफा हुआ है अलफाज के इस इस्तेमाल को सनते तजाद कहा जाता है सवालों के जवाब लिखिए नमबर एक शायर ने दिल को निराली बस्ती क्यों कहा है नमबर दो हस्ती की क्या हस्ती है से शायर की क्या मुराद है? नमबर तीन बस्ती बसना खेल नहीं, बस्ते बस्ते बस्ती है इस मिस्रे में पहले लवज बस्ती और दूसरे लवज बस्ती के फर्ख को वाज़ कीजिए अमली काम नमबर एक इस गजल के काफियों की निशान दही कीजिए नमबर दो आगे दिये गए अलफाज को जुमलों में इस्तेमाल कीजिए जग बस्ती घटा सहल लहू काल नवाए उर्दू भाग दो पेशकश C.I.E.T. N.C.E.R.T. नई दिल्ली भारत C.I.E.R.T.